Hello my dear friends, welcome to our channel. Friends, आज हम टेंथ क्लास का सब्जेक्ट मैथ का एक्सरसाइज 11.1 सॉल्व करने वाले हैं। एक्सरसाइज 11 जो हमारी है वो हमारी Construction है। Construction के हम सभी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो आज हम इस वीडियो में सबसे पहला जो क्वेश्चन पूछा गया है Construction का, उसको सॉल्व करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर वन में हमसे कहा गया है draw a line segment of length 7.6 centimetre and divide it in the ratio five ratio eight, measure the two parts. हमें कहा गया है एक लाइन ड्रॉ करनी है 7.6 सेंटीमीटर की और उस लाइन को फाइव रेशो एट में डिवाइड करना है और साथ ही साथ डिवाइड हुए पार्ट को मेज़र करके भी बताना है कि उनकी मेजरमेंट क्या आ रही है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, स्केल की सहायता से 7.6 सेंटीमीटर की एक मेजरमेंट ड्रॉ कर लेंगे। उसके लिए हम क्या करेंगे, स्केल की सहायता लेंगे और दो पॉइंट मार्क कर कर 7.6 जहां भी आ रहा है वहां से इन दोनों को ज्वाइंट कर देंगे। ज्वाइंट करने पे हम इनका नाम लिखेंगे ए और इसका नाम लिखेंगे बी। ये हमारी लाइन सेगमेंट है। ओके फ्रेंड्स, लाइन सेगमेंट क्या होती है, जिनके दो एंडिंग पॉइंट्स होते हैं। अब हम क्या करेंगे, इस लाइन को हमें फाइव रेशो एट में डिवाइड करना है। उसके लिए हम एंगल ए कंसिडर कर लेंगे या ए पॉइंट पर हम एंगल ड्रॉ करेंगे, एक्यूट एंगल ड्रॉ करेंगे। ओके फ्रेंड्स, उसके लिए हम क्या करेंगे, कंपास लेंगे, जितना हो सके आप उतना कंपास ओपन कर लेंगे अपने अकॉर्डिंग। आप इतना ओपन कर लीजिए, जितना भी इच्छा हो उतना कंपास ओपन करके आपने यहाँ पर एक एक्यूट एंगल ड्रॉ करना है। तो चलिए मैं एक्यूट एंगल ड्रॉ कर दिखाता हूँ आपको। ए वाले पॉइंट पर हमने एंगल ड्रॉ करना है, तो कंपास की सहायता से हम ऐसे आर्क लगाएंगे। कंपास की नोक यहाँ पर आर्क जो लगाई है ऐसे हमने आर्क लगा लेनी है। आर्क लगाने के बाद कंपास की जो नोक है वो आपने यहाँ रखनी है। ओके फ्रेंड्स, आई होप आपको क्लियर हो रहा होगा। इस वाले पॉइंट पर आपने कंपास की नोक रखनी है। उसके बाद यहाँ पर इसी आर्क को आपने कट कर लेना है। कैसे कट करेंगे आप, कंपास की नोक यहाँ और इस आर्क को ऐसे कट करेंगे तो ये एक्यूट एंगल बन जाएगा। एक्यूट एंगल कितना बनेगा, वो 60 डिग्री का एक्यूट एंगल बनेगा। ओके फ्रेंड्स, याद रखिए कंपास की जो एक मेजरमेंट जो कटती है वो हमारा 60 डिग्री एंगल ड्रॉ करती है। तो हम, हम क्या करेंगे, जो ये हमारा कट ऑफ पॉइंट है, देखिए एक ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, इन दोनों से पास होती हुई एक लकीर हम ड्रॉ करेंगे जो कि इसे 60 डिग्री एंगल पर बना देगी। तो ये हम कुछ ऐसा ड्रॉ कर लेंगे।
ओके फ्रेंड्स, आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। आप इस लाइन को जितना मर्जी बड़ा करके लिख सकते हैं या बना बनाकर दिखा सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, फिर हमने क्या करना है, इसी लाइन को थर्टीन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है। कितने? थर्टीन इक्वल पार्ट में डिवाइड करना है। उससे पहले हम यहाँ पर इस लाइन को x डिनोट कर देंगे। थर्टीन इक्वल पार्ट्स क्यों? क्योंकि हमें फाइव रेशो एट बोला गया था, तो हम कंपास की सहायता से इस लाइन को एट थर्टीन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए कंपास हम छोटा सा कंपास खोलेंगे क्योंकि थर्टीन आर्क लाएंगे तो ये बहुत ज़्यादा लंबा बन जाएगा, इसलिए आप कंपास को छोटा खोल लीजिएगा, जितना हो सके उतना खोल लीजिएगा। छोटी छोटी आर्क लानी है, कितनी? थर्टीन आर्क लानी है। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए थर्टीन आर्क लाना स्टार्ट करते हैं। कहाँ से लगेगी आर्क? पहला यहाँ से लगेगी, ए वाले पॉइंट से। तो कंपास की नोक आपने यहाँ रखनी है, एक आर्क, फिर अगली आर्क सेकंड पॉइंट से, इस वाले पॉइंट से, ये हमारी दूसरी आर्क, तीसरी आर्क, चौथी, पांचवी, छठवीं, सातवीं, आठवीं, नौवीं आर्क, ये हमारी दसवीं आर्क हो जाएगी। ओके फ्रेंड्स, मेजरमेंट हिलनी नहीं चाहिए। ओके फ्रेंड्स, ग्यारहवीं, ये बारहवीं और ये कुल मिलाकर तेरहवीं आर्क। ओके फ्रेंड्स, थर्टीन आर्क हमने लगा ली है, इनका नाम हम लिखेंगे। तो चलिए हम अपनी कॉपी को सीधा कर लेते हैं। ओके फ्रेंड्स, कुछ इस तरह का डायग्राम आपको देखने को मिलेगा। तो इसका नाम लिखेंगे हम ए वन। याद रखिए पहला हमारा पॉइंट ए है, यहाँ से स्टार्टिंग होगी तो ए वन लिखेंगे हम उसको। फिर इसको लिखेंगे ए टू, ये हमारा ए थ्री, ये हमारा ए फोर, ये हमारा ए फाइव। ओके फ्रेंड्स, ये हमारा ए सिक्स, ये हमारा A seven, A eight, A nine, A ten, A eleven और यहाँ पर ए ट्वेल्व। फाइनली ये हमारा ए थर्टीन। थर्टीन आर्क आपने ड्रॉ कर लेनी है। ओके फ्रेंड्स, ये ज़रूरी नहीं है कि आप इतनी इतनी ही आर्क लगाएं, इससे बड़ी और इससे छोटी आर्क भी लगा सकते हैं, दोनों ही आर्कें सही होंगी। ओके फ्रेंड्स, बस इतना याद रखें, सभी के बीच का मेजरमेंट एक बराबर होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि एक बड़ी आर्क ला दी आपने, एक छोटी आर्क लगा के थर्टीन आर्क कंप्लीट कर दी, नहीं, बिल्कुल भी नहीं, तो वो आपका डायग्राम गलत हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, इक्वल थर्टीन आर्क लगानी है। फिर उसके बाद क्या करना है, थर्टीन वाले पॉइंट को बी वाले पॉइंट से मिला देना है। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए हम इसको मिलाते हैं।
जैसा भी मिल रहा है आपने दोनों पॉइंट्स को मिला देना है। ओके फ्रेंड्स, तो ये थोड़ी सी टेढ़ी दिख रही है, कोई दिक्कत नहीं है। ये डायग्राम आप अगर मेजरमेंट थोड़ी और बड़ी होती तो ये डायग्राम सीधा भी बनता, अगर ये मेजरमेंट छोटी होगी तो ये थोड़ा टेढ़ा भी बनेगा, डोंट वरी, दोनों ही केस में ये डायग्राम सही काउंट होगा। ओके फ्रेंड्स, अब हमने क्या करना है, इस वाले पॉइंट पर ए थर्टीन वाले पॉइंट पर एक आर्क लगानी है। कैसे लगाएंगे, इसके लिए आप थोड़ा बड़ा कंपास खोलेंगे, कंपास की नोक ए वाले थर्टीन वाले पॉइंट पर, और थोड़ा मैं और बड़ा कंपास खोल लेता हूँ, एक आर्क ड्रॉ करनी है ऐसे। आई होप ये क्लियर हो गया होगा। ए थर्टीन को बी से मिलाने के बाद आपने ये वर्क करना है, जहां पर पॉइंट कट ऑफ पॉइंट है वहां पर आपने एक मेजरमेंट ड्रॉ कर ली, उतना ही कंपास आपने खोल के ए वाले ए फाइव वाले पॉइंट पर भी रख के आर्क लानी है। तो ए फाइव पे इस बार रखना है, क्यों रखा है, क्योंकि उसने फाइव वाला पॉइंट हमें कहा गया था। तो हम यहाँ पर ए फाइव पे कंपास रखेंगे और एक आर्क ड्रॉ करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए मैं आर्क ड्रॉ कर दिखाता हूँ। ए फाइव पे मैंने कंपास की नोक रख ली है। जितना कंपास हमने यहाँ खोला हुआ था उतना ही कंपास हमने खोलना है। अगर कंपास की मेजरमेंट हिलती है तो ये आपका डायग्राम गलत हो जाएगा। तो हमने क्या करना है, ए फाइव पे रख के कंपास की नोक आर्क लगा देनी है ऐसे। उसके बाद सेकंड पॉइंट क्या करना है, इस आर्क को नापना है आपने। कैसे नापेंगे, बिल्कुल स्ट्रेट नापना है, बिल्कुल ऐसे खड़े करके नापना है कंपास को। अगर आप ये आर्क लगाना सीख गए तो समझिए आपने डायग्राम सीख लिया। ओके फ्रेंड्स, ये बिल्कुल खड़े नापना है, हल्की सी भी मेजरमेंट इधर उधर नहीं हिलनी चाहिए, बिल्कुल खड़े नापना है, बिल्कुल ऐसे देखिए। ओके फ्रेंड्स, आई होप ये आपको क्लियर दिख रहा होगा। मैंने दोनों पॉइंट्स को मीट कर रखा है। ऐसे जैसे हम कंपास को हम या फिर तार को दो पॉइंट पे छुआते हैं या टच करते हैं, बिल्कुल ऐसा ही। अब हम क्या करेंगे, जो ये कट ऑफ पॉइंट था, देखिए जरा ये वाला जो कट ऑफ पॉइंट है, इस वाले पॉइंट पर हमने कंपास की नोक रखनी है और ये आर्क को कट कर देनी है। जहां आर्क कट होगी उसके बाद हमने क्या करना है, स्केल की सहायता से ए फाइव वाले पॉइंट को इस वाले पॉइंट से मिला देना है। ओके फ्रेंड्स, इस वाले पॉइंट से मिला देना है बिल्कुल सीधा। थोड़ा भी मेजरमेंट हिलेगा तो आपका ये डायग्राम गलत हो जाएगा, बहुत ध्यान से मिलाना है। अब देखिए जो ये लाइन है और ये लाइन दोनों पैरेलल दिखेंगी आपको। ओके फ्रेंड्स, और जो ये कट ऑफ पॉइंट है ये हमारा काउंट होगा बी डैश।
Okay friends, I repeat again, अगर आप मेजरमेंट थोड़ी सी बड़ी बनाएंगे तो आपका ये डायग्राम आपको देखने में भी अच्छा लगेगा, छोटी बनाएंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है हमें। ओके फ्रेंड्स, बस याद रखिए ये जो आर्क हमने कट की है ये आपने सफाई से कट करनी है, इसकी मेजरमेंट ध्यान में रखना है, कितनी मेजरमेंट है उतनी ही मेजरमेंट आपने यहाँ खोलना है। बस एक यही स्टेप इसका आपने याद रखना है जिससे कि आपका डायग्राम सही बनेगा। अब हमने क्या करना है, अब हम इसकी Construction लिखेंगे। Construction लिखने से पहले हम इनकी मेजरमेंट कर लेंगे। ओके फ्रेंड्स, इनकी मेजरमेंट ये देखिए, क्योंकि हमें टू मेजरमेंट टू पार्ट्स में डिवाइड करने बोला था, टू पार्ट्स को मेजर भी करना है। तो मेजर करने के लिए क्या करेंगे, हम स्केल की सहायता लेंगे और इसको मेजर करेंगे। तो देखिए जो पहला पार्ट है वो आपका कुल मिलाकर 2.9 बनना चाहिए और सेकंड पॉइंट 4.7 बनना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, आई होप इतना आपको क्लियर हो गया होगा। आई होप आपको इतना क्लियर हो गया होगा। अब हम इसकी Construction लिखने वाले हैं। Construction कैसे लिखेंगे, इसके लिए जैसा जैसा हमने प्रोसेस यहाँ पर फॉलो किया हुआ है वैसा ही वैसा हम अपनी कॉपी पर इस साइड में नोट कर देंगे। तो चलिए Construction को लिखना क्या क्या है, तो उसके लिए हमने क्या किया हुआ है, ये Construction आपको लिख के पहले से बता रखी है, बस यही मेजरमेंट आपने यहाँ नोट डाउन करनी है। चलिए मैं इसको पढ़ के सुनाता हूँ। सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमने इस डायग्राम में ए से लेकर बी 7.6 सेंटीमीटर की लाइन ड्रॉ की थी, तो इसकी मेजरमेंट हम यहाँ लिख देते हैं 7.6 सेंटीमीटर। तो हमने अपनी Construction में लिखना है, Construction यहाँ लिख दिया, और जो स्टेप वन है, पहला जो स्टेप है उसको लिखेंगे draw a line segment A B 7.6 centimetre. Okay friends, 7.6 centimetre की हमने मेजरमेंट ड्रॉ की है। उसके बाद सेकंड स्टेप हमने क्या किया था, draw an acute angle at point A with the down side of A B. हमने क्या किया था, ए वाले पॉइंट पर एक्यूट एंगल ड्रॉ किया with the help of compass, वो हमने 60 डिग्री ड्रॉ किया हुआ था। तो 60 दिखाने की जरूरत नहीं है आपको, जस्ट आप एक्यूट एंगल लिखेंगे यहाँ, यहाँ पर। ओके फ्रेंड्स, कि हमने एक्यूट एंगल ड्रॉ किया है। फिर हम क्या करेंगे, थर्ड पॉइंट लिखेंगे, draw 13 arc on the line A X. जो हमारी ए एक्स लाइन थी, ये रही हमारी ए और ये एक्स जो पॉइंट था हमारा, ये वाला पॉइंट, इस पे हमने कुल मिलाकर 13 आर्क ड्रॉ की थी। 13 आर्क क्यों ड्रॉ की थी, क्योंकि हमें फाइव रेशो एट बोला गया था, तो इनके रेशो को हम ऐड करके ये 13 आर्क लगाएंगे। ओके फ्रेंड्स, इसलिए हमने यहाँ लिखा draw 13 arc on the line A X where A ए वन, ए से लेकर ए वन तक हमने इक्वल थर्टीन आर्क, ए से लेकर ए एक्स पे हमने कुल मिलाकर इक्वल थर्टीन आर्क लाई है, तो उसकी मेजरमेंट हम लिखेंगे ए से लेकर ए वन, फिर ए वन से लेकर ए टू की लेंथ भी बराबर है, फिर ए टू से लेकर ए थ्री की भी जो डिस्टेंस है वो बराबर है। ओके फ्रेंड्स, इसी अकॉर्डिंग डॉट डॉट करके हमने लिख दिया ए ट्वेल्व से लेकर ए थर्टीन वाला भी जो मेजरमेंट है वो हमारा बराबर ही होगा। ओके फ्रेंड्स, ये इक्वल आर्क लाई है, उसी को हमने यहाँ पर इस अकॉर्डिंग दिखाया हुआ है। फिर हम क्या करेंगे, उसके बाद हमने किया था यहाँ पर ए थर्टीन को बी वाले पॉइंट से मिला दिया था, तो हम यहाँ लिखेंगे fourth step join B and A thirteen. Okay friends, ये हमने बी और ए थर्टीन को मिलाया हुआ था। उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पर ए फाइव पर रखकर कंपास की आर्क लाई थी और इसको पैरेलल ड्रॉ करने की कोशिश की थी। कोशिश किया हमने पैरेलल ड्रॉ किया था, तो हमने यहाँ लिखा fifth step from point A five draw parallel to B A thirteen. देखिए जरा, जो ए फाइव वाली लाइन थी, ए फाइव से लेकर ये जो बी डैश तक गई है, ये तो बी डैश हमारा बाद में पता लगा हमें, इसका नेम दिया है। ए फाइव वाली जो लाइन गई है वो हमारी बी और ए थर्टीन के पैरेलल गई है, तो वही हमने लाइन यहाँ लिखी है from the point A five draw parallel to B A thirteen. Okay friends, उसके बाद हमने क्या किया है, जो ये हमारा कट ऑफ पॉइंट मिला था उसको हमने लिखा है स्टेप नंबर सिक्स में, B dash is the point dividing A B of seven point six centimetre in the ratio five ratio eight. Okay friends, जो ये बी डैश है ए बी का, ए बी को फाइव रेशो एट में डिवाइड कर रहा है। ओके फ्रेंड्स, फिर हमने क्या किया, जो लास्ट स्टेप उन्होंने हमसे पूछा था measure the two parts, two parts को मेजर करना था, तो हमने मेजर करके बताया कितना है, ए से लेकर बी डैश तक 2.9 सेंटीमीटर और बी से लेकर ये बी से लेकर बी डैश तक 4.6 सेंटीमीटर। ओके फ्रेंड्स, अगर आप इन दोनों की मेजरमेंट को ऐड करेंगे तो हमारे पास 7.6 सेंटीमीटर आ जाएगा। आई होप ये Construction आपको क्लियर हो गई होगी। आप इसका स्क्रीनशॉट रख के अच्छे से इस Construction को बना सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, या फिर आप इस वीडियो को सेव कर लीजिए और अपने यूट्यूब में सेव रखिए, जिससे कि जब आप पेपर देने के से पहले आप इसको अच्छे से रिवाइंड कर सकेंगे। Okay friends, keep supporting us, please like share and subscribe my channel. Thank you, take care and all the best for exam. किसी तरह की दिक्कत परेशानी आती है हमें कमेंट कीजिए, हम उसका सोल्यूशन करने की पूरी कोशिश करेंगे। ओके फ्रेंड्स, हमारी वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करना ना भूलें, जिससे कि वो भी Construction का चैप्टर जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है, वो हमारा फोर मार्क्स का है। कितने मार्क्स का है? फोर मार्क्स का ये टॉपिक है। इसमें आपने Construction बनानी भी है और Construction लिखनी भी है। ओके फ्रेंड्स, तो इसको शेयर जरूर करिएगा। Keep supporting us, please like share and comment channel. Thank you, take care and all the best for exam. जल्द ही मिलते हैं क्वेश्चन नंबर टू के साथ।